दोस्तो अगर आप भी ब्लॉक करना चाहते हैं अपने Android डिवाइस में पॉन साइट को तो देखते रहें इस वीडियो को एंड तक मैं आपको इस वीडियो में बताओंगा कि आप अपने Android डिवाइस में पॉन साइट को कैसे ब्लॉक कर सकते हैं बिना Rooted डिवाइस के तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले आपको खोल देना आपका Google Chrome या जो भी ब्राज़र आपके फोन में उसके बाद यहाँ पर आपको टाइप करना है Google उसके बाद आपको चले जाना पहले वाले लिंक पे उसके बाद यहाँ आपको आना नीचे और Settings दिखेगा आपको उसके कर देना क्लिक उसके बाद सबसे उपर आपको दिखेगा Search Settings आपको उसके क्लिक कर देना है उसके बाद यहाँ पर आपको कुछ सेटिंग्स करनी है, यहाँ पर आपको Save Search Filters में आपको Filter Explicit Results पर क्लिक कर देना और वीडियो के अंदर आपको Do Not Auto Play पर क्लिक करके आपको नीचे आना और यहाँ पर इसे कर देना है Save उसके बाद अगर आप कोसिस करेंगे किसी भी पॉन साइट को खोलने की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, वो नहीं आएगा अगर यहीं हम बात कर इसकी Image की, तो आप Image पर भी क्लिक करेंगे, तो भी यहाँ पर नहीं आएगा अब एक और सैटिंग है, इसकी जो की करना ज़रूरी है, उसके लिए आपको करना है Play Store को Open उसके बाद यहाँ पर आपको क्लिक करना, उसके बाद आजाना है यहाँ पर आपको इसके सैटिंग्स में उसके बाद यहाँ आप जब नीचे आएंगे तो यहाँ पर इंटर कंट्रोल दिखेगा, आपको स्पे क्लिक कर देना है उसके बाद इसे कर देना, On यह आपको पासवर्ड क्रिएट करने के लिएगा, तो यहाँ पर आपको आपका पासवर्ड क्रिएट कर लेना है बट श्योर कि आप पास्वर्ट भूले ना उसके बाद यहाँ पे आपको एपस और गेम जो है उसे अपने इंटरस्ट के अकॉर्डिंग सेट कर ले ना जैसे 16 प्लस की या 18 प्लस की एपस और गेम सी आपको प्लेश्टोर पे दिखाएगा वरना नहीं दिखाएगा उसके बाद इसे कर देना है सेव उसके बाद एपस और गेम पे जो एड आते हैं वो भी इसी के अकॉर्डिंग आएंगे उसके बाद यहाँ पे आप मोस्ट रिस्टेक्टिव पर क्लिक कर सकते हैं उसके बाद तीसरा म्यूजिक तो इस पे आप क्लिक करके इसे सेव कर दीजेए तो इस तरीके से आप बिना किसी रूट के अपने एंडुड डिवाइस में पॉन साइट्स को कर सकते हैं ब्लॉक